नमस्कार, Bihar Samvaddata में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ साक्षी और हमारे साथ मौजूद है bjp के प्रदेश प्रवक्ता अरविंद सिंह। आइए इनसे बातचीत करते हैं। सर, anand mohan की रिहाई के बाद अभी दैनिक जागरण के एक कार्यक्रम में अमित शाह ने साफ तौर पर कहा कि वो इस चीज़ का विरोध करते हैं। सर, तो आप इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, विरोध किसी व्यक्ति का नहीं है, विरोध गलत कानून का है। किसी भी सरकारी कर्मचारी के लिए अब किसी के मन में भय नहीं रहेगा, किसी भी सरकारी कर्मचारी के साथ किसी भी तरह का दुर्व्यवहार हो सकता है, उनकी हत्या तक हो सकती है, चूंकि अब उनमें डर और भय समाप्त हो गया है। anand mohan सिंह के आड़ में 26 दुर्दांत अपराधियों को छोड़ा गया है, जिसमें रेपिस्ट तक को छोड़ा गया है। 7 ऐसे व्यक्ति थे जिनको थाने में जाकर के छूटने के बाद हाजिरी लगाना है, वैसे व्यक्ति को क्यों छोड़ा गया? और कुछ 70-72 सुनने में आ रहा है ऐसे दुर्दांत अपराधियों को बिहार में छोड़ा जाएगा जो बिहार में एक समय में जंगल राज बनाने में बिहार में कामयाब हो चुके थे, वैसे व्यक्ति को भी छोड़ा जाएगा, चूंकि जंगल महाजंगल राज बनने जा रहा है बिहार माननीय nitishkumar जी के नेतृत्व में और तेजस्वी जी के नेतृत्व में।
सर, लेकिन कुछ दिन पहले से तो bjp, जो बिहार की bjp है सर, वो भी तो समर्थन कर रही थी anand mohan की रिहाई को लेकर।
देखिए, anand mohan जी का बात नहीं है, विषय है कि anand mohan जी के कंधे पर रख करके राइफल चलाया गया है और दुर्दांत अपराधियों को छोड़ा गया है, दलितों के साथ अन्याय किया गया है और कहीं ना कहीं इस पूरे बिहार को बर्बाद करने का, बर्बरता यहां लाने का काम हो रहा है। देखिए, रोज नित्य हत्याएं हो रहा है, रोज घोटाले हो रहे हैं, रोज बालू और दारू का अवैध कारोबार यहां पर चरम पर है। 50,000 करोड़ से ऊपर का अवैध दारू और बालू का कारोबार बिहार में चल रहा है। एक अलग जो है अर्थव्यवस्था खड़ी हो गई है बिहार में। तो ये सब कारण है कि बिहार में गलत कानून और गलत नीतियों का भारतीय जनता पार्टी आज विरोध कर रही है और आगे भी करते रहेगी। अपराधियों का तो भारतीय जनता पार्टी कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता है।
सर, 8 सीटों पे राजपूतों का सत्ता है, तो सर क्या लगता है कि anand mohan के जो अमित शाह ने इस तरह का बयान दिया है उसके बाद bjp को मतलब सर उनका पत्ता कट सकता है कि नहीं bjp का?
5 सीट पर एमपी का राजपूत यहाँ जीते हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी में 5 एमपी राजपूत जाति से हैं और उस समय श्री anand mohan सिंह जी जेल में थे और उनके बेटा राजद से विधायक हैं।
किसी का राजपूत गुलाम नहीं है, राजपूत सोचने समझने की शक्ति रखता है। क्षत्रिय उसे कहते हैं जो समाज के लिए छत्रप का काम करे, समाज को छत्रप का काम करे। बरसात में छाता का जो काम होता है वही क्षत्रिय का काम होता है। तो समाज में हम पांच सीट भारतीय जनता पार्टी को ऐसे समाज ने दिया है। भारतीय जनता पार्टी में एक से एक नेता हैं। भारतीय जनता पार्टी सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास। भारतीय जनता पार्टी में दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए, वंचितों के लिए, अगड़ों के लिए, पिछड़ों के लिए, अल्पसंख्यक के लिए सारे लोगों को काम करता है और सभी दल के नेता हैं। भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है। यह पैतृक संपत्ति नहीं है कि किसी के बाप मुख्यमंत्री थे तो बेटा को भी बनाना है, किसी के परिवार के व्यक्ति ही बनेगा। घोटालोबाजों का ये पार्टी नहीं है, ये मजदूरों की पार्टी है। जो काम किया है, जो मजदूरी किया है, वही यहाँ नेता बनते हैं।
सर, ये जेल मैनुअल में जो बदलाव किया गया है कि जो भी ऑन ड्यूटी ऑफिसर रहेंगे उन पे मतलब अपराधी खुलेआम उनको मार सकते हैं, तो सर आप इस पे क्या प्रतिक्रिया देंगे?
लालू यादव जी ने आनंद मोहन सिंह जी पर केस कराया और श्री नीतीश कुमार जी ने उनको जेल भिजवाया। 2012 में कानून में संशोधन कराया श्री नीतीश कुमार जी ने कि किसी भी अपराध सरकारी कर्मचारी को अगर हत्या होती है तो ऐसे व्यक्ति को जेल से बाहर नहीं आना है आजीवन कारावास के बाद भी। और 2023 में कौन ऐसा पहाड़ गिर गया कि उस कानून में संशोधन किया गया? उस कानून में संशोधन इसलिए किया गया कि राजद के दबाव में दुर्दांत जो राजद के लोग बैठे हुए थे जेल में, उनको मुख्यमंत्री जी अपने कुर्सी बचाने के लिए छोड़े हैं और आगे छोड़ते रहेंगे। इसलिए हम कह सकते हैं कि अपराधियों का, घोटालेबाजों का, हत्यारा का, लुटेरों को, बलात्कारियों को महागठबंधन कहीं ना कहीं संरक्षण दे रहा है।
सर, लेकिन आनंद मोहन के बेटे की सगाई में भाजपा कार्यकर्ताओं को देखा गया, तो उस टाइम वो समर्थन भी कर रहे थे कि आनंद मोहन की रिहाई जो है होनी चाहिए। तो सर आप इस पर क्या?
अरे भाई, उनके बेटा का क्या दोष है? उनके बेटा के शादी में क्यों नहीं जाएगा लोग? उनके परिवार के यहाँ क्यों नहीं जाएगा? ऐसा थोड़े है। सबके शादी ब्याह खुशी में दुख में सब लोग सम्मिलित होता है जी। अगर आनंद मोहन जी निर्दोष थे तो लालू यादव ने केस क्यों कराया और नीतीश कुमार ने जेल क्यों भिजवाया? अगर वो दोषी हैं तो फिर उनको छोड़ा क्यों गया? कोर्ट के सजा के बाद भी उनको जेल में क्यों रखा गया? इस सब का जवाब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और लालू यादव जी देंगे।